आत्माराम बस्ती में सुजाता अपनी बुरी माँ राधा के साथ रहती है। गरीब होने के नाते घर के हालात इतने खराब थे कि फाकों की नौबत आ चुकी थी। घर में खाना तो क्या, पीने के लिए पानी तक न था। पूरी बस्ती में उनसे ज़्यादा गरीब कोई न था।
बेटी सुजाता, खाने के लिए कुछ है तो मुझे दे दो, भूख से जान निकली जा रही है।
माँ, मैं तो गुर्बत की वजह से तंग आ चुकी हूँ। हमारे पास तो खाने के लिए कुछ भी नहीं है। हमें कोई तो व्यापार करना ही पड़ेगा जिससे हमारे घर का गुजारा चल सके।
सुजाता, लेकिन व्यापार करने के लिए पैसे भी तो चाहिए ना। हमारे पास तो फूटी कौड़ी नहीं, हम व्यापार कर बैठे हैं। सुजाता, मुझे खाने के लिए कुछ दे दो, क्यों मेरी जान की दुश्मन बनी हुई हो? भूख के मारे बुरा हाल है।
माँ, ये एक कल की सूखी रोटी पड़ी हुई है, आधी आधी खा के इससे ही गुजारा कर लेते हैं। कल क्या होगा देखा जाएगा।
राधा और सुजाता गुर्बत के हाथों तंग सूखी रोटी खाने ही लगती हैं कि बाहर से आवाज़ आती है।
बहुत भूखा हूँ, बुरी जान हूँ, कोई मदद कर दे, कोई खाने के लिए कुछ तो दे दे। बहुत दिनों से भूखा हूँ, कोई एक वक्त की रोटी दे दे।
सुजाता देखती है तो बाहर एक बहुत बुरे नूरानी चेहरे वाले बाबा जी खड़े होते हैं।
बेटा, कुछ खाने के लिए है तो दे दो, बहुत भूख लगी है।
बाबा जी, ये एक सूखी रोटी है खाने के लिए और हमारे पास कुछ नहीं, वो आप खा लें।
ये कहकर सुजाता वो बुरी रोटी बाबा जी को लाकर देती है और अपनी माँ की तरफ देखती है। ये देखकर उसकी माँ की आंखों में आंसू आ जाते हैं, लेकिन वो कुछ नहीं बोलती। रोटी खाने के बाद बाबा जी बोलते हैं,
पी प्याला सबर दा, कोई नहीं साथी कबर दा। ये लो बेटी, ये बीजों का थैला है, इन बीजों को कल सुबह होते ही अपने सहन में लगा देना।
बाबा जी, ये किस चीज़ के बीज हैं और इनसे क्या होगा?
बेटा, ये राज की बातें हैं, इनसे मैं पर्दा नहीं उठा सकता। जैसा तुम्हें कहा है वैसा ही करना, और याद रखना, जब भी मुश्किल आए अपनी मदद खुद करना।
बीजों का थैला सुजाता को देकर बाबा जी दुआएं देते हुए वहां से चले जाते हैं। दूसरे दिन सुबह होते ही सुजाता उन बीजों को सहन में खुदाई करके लगा देती है। देखते ही देखते ज़मीन से एक पौधा नमूदार होता है। शाम तक वो पौधा एक तनावर पेड़ बन जाता है और उस पर बड़े बड़े पके आम लग जाते हैं। इन्हें देखकर सुजाता बहुत खुश होती है।
देखो देखो माँ, क्या करिश्मा हो गया।
हाँ बेटी, ये तो कमाल हो गया, ऊपर वाले ने हमारी सुन ली।
अब हम ये आम बेचकर बहुत ज़्यादा पैसे कमाएंगे। अब हमारे भी दिन फिर जाएंगे और हम भी अमीर हो जाएंगे।
अगली सुबह होते ही
माँ, मैं अपने आम के पेड़ को पानी देने जा रही हूँ।
सुजाता अपने आम के पेड़ को पानी दे रही होती है तो देखती है पेड़ के नीचे एक बुरी औरत सो रही होती है, जिसकी नाक कौवे की चोंच की तरह और शक्ल जादूगरनी की तरह होती है। थोड़ा सा पानी उस बुरी औरत पर भी गिर जाता है, जिससे वो बुरी औरत काफ़ी गुस्से में आ जाती है।
अरे बदतमीज लड़की, ये तुमने क्या किया? तुमने मेरी नींद बर्बाद कर दी। मैं कितने मजे से सो रही थी, तुम्हें नहीं पता तुमने किससे पंगा ले लिया है।
अम्मा जी, पानी ही तो डाला है, ये तो साफ पानी था जो मैं अपने पेड़ को दे रही थी। मैंने जानबूझकर तो ऐसा नहीं किया।
अब देखो मैं तुम्हारे साथ करती क्या हूँ।
ये कहकर बुरी अम्मा पेड़ को मारती है और वहाँ से गायब हो जाती है।
लगता है ये बुरी अम्मा कोई जादूगरनी थी, लेकिन शुक्र है इसने मेरे साथ कुछ नहीं किया।
ये कहकर सुजाता अपने घर के अंदर चली जाती है। अगली सुबह हो जाती है। सुजाता फैसला करती है कि आज अपने आम के पेड़ से वो सारे आम तोड़कर बाजार में बेच देगी और खूब मुनाफा कमाएगी। ये सोचकर सुजाता अपने आम के पेड़ के पास आती है। ये देखकर दंग रह जाती है कि उसके पेड़ के सारे आम खराब हो चुके हैं।
हाय रे, ये क्या हो गया? मेरे तो सारे आम खराब हो गए। कल तक तो ये अच्छे भले थे, ये तो एकदम तरोताजा थे, अचानक से खराब कैसे हो गए? मुझे लग रहा है ये उस बुरी जादूगरनी की करतूत है।
फिर अचानक एक आम से आवाज़ आती है।
क्यों, क्या हुआ? कल तक तो तुम बड़ी खुश थी, आज इतना रोना क्यों आ रहा है? चखो मजा बुरी जादूगरनी से टक्कर लेने का। मैंने जानबूझकर तो ऐसा नहीं किया। तुम जादूगरनी के आम हो ना, तुम मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हो? गलती तो हर किसी से हो जाती है, मुझसे भी गलती से पानी गिर गया। मैंने जानबूझकर थोड़ा ही गिराया था। तुम मुझे इसकी इतनी बड़ी सजा क्यों दे रहे हो? देखो लड़की, जब तक मैं इस पेड़ पर हूँ, मैं इस पेड़ पर किसी भी आम को ठीक नहीं होने दूंगा। और हाँ, अगर तुमने अपने हाथों से मुझे उतारने की कोशिश की ना, तो मैं हर चीज को मलियामेट कर दूंगा। अब जाओ यहाँ से और कहीं और जाकर अपनी किस्मत आजमाओ, यहाँ तुम्हारे लिए कुछ नहीं रखा। मैं ऐसे हार नहीं मानूंगी, तुम लगे रहो इस पेड़ पर, मैं खराब आम ही बाजार में बेच आऊंगी।
सुजाता पेड़ से खराब आम तोड़कर और सारी बात अपनी माँ को बताकर बाजार में बेचने चली जाती है। खराब आम बाजार में कोई नहीं खरीदता। सुजाता उदास होकर वापस अपने घर की तरफ चल पड़ी तो रास्ते में उसकी नज़र एक भूख से बिलबिलाते हुए ऊँट पर पड़ी तो उसे उन बाबा जी की नसीहत याद आती है।
और याद रखना, जब भी मुश्किल आए अपनी मदद खुद करना।
फिर उसे जादुई आम की बात याद आती है।
और हाँ, अगर तुमने अपने हाथों से मुझे उतारने की कोशिश की ना, तो मैं हर चीज को मलियामेट कर दूंगा।
वो भूखे ऊंट की रस्सी पकड़ती है और अपने घर ले आती है और आम के पेड़ के नीचे छोड़ देती है। ऊंट अपनी लंबी गर्दन के साथ मज़े मज़े से आम तोड़कर खाने लगता है। ऊंट आओ देखता है न ताओ, जादुई आम को मुंह में डाल लेता है और ग्रप ग्रप करके खा जाता है। देखते ही देखते सारे आम ठीक और तरोताज़ा हो जाते हैं।
वाह सुजाता, ये तो कमाल हो गया, तुमने ये कैसे किया?
माँ, मुझे जादुई आम की बात याद आ गई थी। मुझे अपने हाथ से उतारोगी तो नुकसान पहुंचाऊंगा। मैंने तो अपने हाथ से इसे उतारा ही नहीं। ये तो ऊंट मियाँ का भला हो, उसने जादुई आम को खाकर हमारी इससे जान छुड़वा दी।
सुजाता खुशी खुशी पेड़ से आम तोड़ती है और बाजार में बेचकर चंद दिनों में ही बस्ती की सबसे अमीर लड़की बन जाती है और राधा अच्छा सा लड़का देखकर सुजाता की शादी करवा देती है और वो हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजारने लगती है। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है, ज़िंदगी में कभी मुश्किलों से घबराना नहीं चाहिए। अगर कोई मुश्किल पड़ जाए तो अपनी मदद आप करनी चाहिए।